शादी के बाद एक महिला के जीवन में मा बनने का पल सबसे खुबसुरत होता है लेकिन कई बार कुछ रिजन्स की वज़ा से प्रेगनेंसी में देरी हो जाती है तो महिला के मन में काफी सारी क्यूस्चन्स आते हैं जैसे के कही कोई प्रॉब्लम तो नहीं है पीरिड के कितन की हद तक बढ़ा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं प्रेगनेंसी नहीं होने का कारण शारीरी के अमानसी कोई भी हो सकता है अगर आप मा बनने की प्लानिंग कर रही है तो आपको कॉंट्रे सेप्टी पिल्स जैसे के अन्वांटेड सेवन्टी टू ये एबॉशन पिल इस तरह की किट का इस्तमाल बिल्कुल बंद करना होगा क्योंकि इनका असर काफी लंबे समय तक चलता है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो मान नहीं बन सकती। आपके पिरियड 10 तारीक से शुरू होते हैं तो आपकी ओविलेशन डेट होगी 22 से 26 तारीक के बीच में। ओविलेशन के टाइम अगर सेक्स किया जाए तो प्रेगनिंट होने के चांसे सबसे ज्यादा होते हैं। प्रेगनिंसी के लिए पुरुष और महिला का शारीरिक और मांसिक दोनों तरीके से तयार होना जरूरी है। महिला के ज्यादा तनाव लेने का असर ऑविलेशन पर पड़ता है जिससे गर्ब ठहरने में परिशानी आती है। पॉइंट नमबर टू गर्बधारन करने की सही उम्र महिला के लिए 22 साल से 29 साल के बीच में होती है। अगर 25 साल की उम्र में प्रेगनेंसी प्लान की जाए तो यह सबसे अच्छा टाइम है। क्योंकि 25 साल की उम्र में महिला शारिरिक और मांसिक रूप से बच्चा पैदा करने के लिए तयार होती है। पॉइंट नमबर 3 प्रेगनेंट होने की सोच है तो पीरेड के पूरी तरह से बंद होने का इंतजार करिए और उसके बंद होने के अगले दिन ही सेक्स करिए और फिर ओविलेशन डेस में भी सेक्स करिए। पॉइंट नमबर फोर, शारिरिक मेल होने के बाद महिला को 15-20 मिनट तक पीट के बलही लेटे रहना चाहिए पॉइंट नमबर फाइव, बच्चे पैदा करने के लिए महिला का वजन वैल बैलेंस्ड होना जरूरी है वजन ज्यादा होना या कम होना प्रेगनेंट होने के चांसे इसको कम करता है मोटापा अगर ज्यादा है तो बोडी में एस्ट्रोजन ज्यादा बनता है जोकि ऑविलेशन में बाधा पैदा करता है अगर लड़की का शरी ज्यादा पतला है तो उसे irregular periods की problem हो सकती है Point No.6 अगर period की सही तारीख आपको नहीं पता है तो ovulation का समय मालूम करना मुश्किल हो जाता है ऐसी situation में या तो आप irregular periods का इलाज कराईए या फिर कुछ महिने इंतजार करिए और periods की तारीख को नोट करिए Point No.7 पुरूशों को अपने diet में ऐसे foods खाना चाहिए जो इस पम बढ़ाने में मदद करें जैसे की folic acid, zinc और vitamin C महिलाओ को भी अपने आहार में nutrients से भरपूर food items का इस्तमाल करना चाहिए Point No.8 किसी भी तरह के नशे से बचिये इससे fertility capacity कमजोर हो जाती है जिससे pregnancy में काफी मुश्किले आती है Point No.9 पुरूशों को अपने private part को गर्मी से दूर रखना चाहिए जैसे की पैरों पर laptop न रखना, गर्म पानी से न धोना, इसका बूरा असर इस्पम पर पड़ता है अगर इन tips को follow करने के बाद भी आप pregnant नहीं हो रही है तो इसका मतलब यह है कि कोई problem है ऐसे में आपको जल्दी ही doctor से मिलना चाहिए और अपना और अपने पती के सारे test कराने चाहिए ताकि जो भी किसी भी तरह की problem है वो सामने आ सके और time रहते उसका सही से इलाज कराया जा सके